Hi friends, my name is Prince Sharma and you are watching Thè Wõrld. Friends, अगर आपको फोटोग्राफी का शौक है, आपको फोटो एडिटिंग करना अच्छा लगता है, सो फ्रेंड्स ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करते हुए अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जो कि काफी अच्छा एप्लीकेशन है फोटो एडिटिंग के लिहाज से। सो फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को यहीं पे स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सैंपल में आपको दिखला देता हूं कि ये ओरिजिनल फोटो है जो कि मोबाइल कैमरा से लिया गया है। ये 11 बजे के करीब लिया गया है जो कि उस समय काफी धूप थी एंड इसलिए जो मेरा स्किन पे जो है पसीने नजर आ रहे हैं। एंड साथ ही साथ आप स्किन के कलर को भी आप देख सकते हो, स्किन कलर मेरा चेंज हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने इस फोटो को भी एडिट कर लिया हूँ और मैं आपको दिखला देता हूँ कि ये फोटो एडिट होने के बाद किस तरीके से दिखता है, कैसा दिखता है। फ्रेंड्स, ये आपके सामने एडिटेड फोटो है जो कि मैंने अभी-अभी आपको दिखलाया हुआ था। ये फोटो एडिट करने के बाद कुछ इस प्रकार से दिखता है। ये काफी अच्छा दिख रहा है, आप देख सकते हो जो कि मेरे स्किन का जो कलर था वो भी ओरिजिनल कलर में आ चुका है और माथे पे जो पसीने थे वो भी आप 95 से 0% तक गायब हो चुका है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि बैकग्राउंड को भी मैंने थोड़ा ब्लर कर रखा है एंड ब्राइट कर रखा है। इससे फोटो में एक जान आ जाती है, एक फोटो और अच्छा लगने लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बतला देता हूँ कि मैं फोटो एडिटिंग के लिए कौन सा एप्लीकेशन को यूज करता हूँ और मैं रेकमेंड करूंगा वो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है, आप वहां से जाकर उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। फोटो फ्रेंड्स, फोटो एडिटिंग के लिए जो मैंने आपको एप्लीकेशन बताने को बोला था वो एप्लीकेशन का नाम है स्नैपसीड। आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्नैपसीड एप्लीकेशन के थ्रू मैं अपना फोटो एडिट करता हूँ जो कि काफी अच्छा एडिटिंग होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको ओपन करके लाइव एडिटिंग करके आपको दिखला देता हूँ कि आपको विश्वास हो जाए। जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। आप स्क्रीन पे कहीं भी टैप करके आप you know photo को ब्राउजर कर सकते हो या फिर चूज कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, यही फोटो को दोबारा एडिट करके आपको दिखला देता हूँ ये फोटो कैसा दिखता है।
फ्रेंड, जैसे इस फ़ोटो, इस ऐप में फ़ोटो चूज़ करोगे, आपको यहाँ पे नीचे में दिख जाएगा looks, tools and export. Export का मतलब होता है कि आप कहीं इसे एक्सपोर्ट कर सकते हो, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जीमेल पे, कहीं भी। टूल्स का मतलब है कि टूल्स मैं आपको बतलाऊँगा। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इस फोटो को जूम करके दोबारा से दिखला देता हूँ कि ये फोटो कैसा दिखता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि स्किन का कलर जो है वो वाकई में बहुत ही गंदा कलर लग रहा है, अभी डार्क लग रहा है, रेड कलर में लग रहा है और साथ ही साथ पसीने भी नजर आ रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस फोटो को एडिट करते हैं। फोटो को एडिट करने के लिए आपको टूल्स में जाना होगा। टूल्स में जैसे टूल्स पे आप क्लिक करेंगे, बहुत सारे आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन ट्यून इमेज पे क्लिक करना है। ट्यून इमेज पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ब्राइटनेस दिख जाएगा। ब्राइटनेस आपको यहाँ पे बढ़ा देनी होगी। ब्राइटनेस कोशिश कीजिएगा 50 प्लस यो। अब जैसे स्क्रीन पे ऊपर की तरफ अपने उंगलियों को करेंगे, आपको अदर ऑप्शन मिल जाएगा कॉन्ट्रास्ट का। कॉन्ट्रास्ट भी आपको यहाँ से बढ़ा लेना है। सेचुरेशन, सेचुरेशन से आपको कलर चेंज होता है, स्किन कलर, तो हमको कलर चेंज नहीं करना है, ठीक है। एम्बिनेंस, एम्बिनेंस से आपको लाइट मिल जाता है, हाईलाइट से भी आपको देखिए शैडो बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। जैसे कि मैंने शैडो को 100 प्लस कर दिया हूँ, तो आप देख सकते हैं मेरे बालों का, मेरे, मेरे हेयर का कलर जो है वाकई में चेंज हो चुका है। तो इसको फ्रेंड्स आपको माइनस में ले जाना है, माइनस फिफ्टी में ले जाना है, तभी आपका जो हेयर का कलर है ओरिजिनल डार्क ब्लैक में दिखेगा। तो इसको कर लेना है, आपको नीचे में टिक मार्क दिया हुआ है, इसको टिक कर लेना होगा, मतलब सेव कर लेना होगा। जैसे इस इमेज को सेव करेंगे, पहले से कुछ अच्छा इमेज लग रहा है, फिर भी अभी भी एडिटिंग करना बाकी है। सो फ्रेंड्स, चलिए टूल पे दोबारा से क्लिक करते हैं एंड ट्यून इमेज मैंने अभी किया था उसको छोड़ देंगे, डिटेल में आएँगे। डिटेल में जैसे आएँगे आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर बढ़ाएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का चेहरा नजर आएगा आपका। आप देख सकते हैं कि ओरिजिनली मेरे स्किन पे इतने सारे पसीने थे, मेरे माथे पे इतने सारे पसीने थे उस टाइम पे जब मैंने फोटो क्लिक किया था, क्योंकि मैं धूप में था। तो चलिए फ्रेंड्स, इस पसीने को एंड इस स्किन के कलर को भी हमको रिमूव करना है। तो चलिए मैं आपको बतलाता हूँ कि कैसे रिमूव किया जाएगा। जो स्ट्रक्चर है उसको जो मैंने 100 किया हुआ है उसको माइनस में ले जाना है। जैसे ही इसको माइनस में ले जाएंगे फिफ्टी माइनस में ले जाएँगे, फिफ्टी माइनस, तो आप देख सकते हो, आपको दोबारा से दिखला देता हूँ कि जो पसीने थे, जो स्किन का कलर था, वो सब गायब हो चुका है और कितना अच्छा लगने लगा है। आप देख सकते हो कि कम्प्लीटली स्किन का कलर प्लस पसीने दोनों के दोनों रिमूव हो चुके हैं मेरे फेस से एंड फेस बहुत ही डिलाइटेड, बहुत ही ब्राइट नजर आ रहा है। टूल पे दोबारा क्लिक करके हम जाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लेंस में, हमको ज़्यादा कुछ करना नहीं है यहाँ पे, हमको बस इमेज को थोड़ा ब्लर कर देना होगा। फ्रेंड्स अब देख पा रहे हो कि ये जो इमेज है साइड से ब्लर हो जाएगा थोड़ी देर में, देख लो आप साइड साइड से चारों बगल से ये ब्लर हो चुका है, मैंने ब्लर कर दिया है। अब अब मेरे स्किन का जो कलर है दोबारा से आपको दिखला देता हूँ, जो कि पसीने था, देख लीजिए पसीने लगभग हंड्रेड परसेंट जीरो परसेंट तक घट के आ चुका है। मतलब कम्प्लीटली पसीने जो थे वो वैनिश हो चुके हैं मेरे चेहरे से एंड चेहरे का जो कलर था, जो स्किन का कलर था जो कि डार्क था, वह अपने ओरिजिनल कलर व्हाइट में आ चुका है। फ्रेंड्स विंटेज में आएंगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा और डार्क देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आप जितना चाहे उतना डार्क इमेज को कर सकते हैं। चलिए इसको पूरा ही डार्क कर लेते हैं। ऐसे भी इमेज अच्छा लग रहा है, इसको कर लेंगे सेव, राइट। एक्सपोर्ट पे क्लिक करते ही आपको नजर आएगा यहाँ पे शेयर का, शेयर पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ देर में आपको ऑप्शन मिल जाएगा शेयर करने का। ऑप्शन आपको दिख गया यहाँ पे, आप कहीं भी इसे शेयर कर सकते हो, चाहे वो आपका फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो या फिर इंस्टाग्राम हो। हमको इसको शेयर नहीं करना, हमको करना है इसको सेव, सेव पे क्लिक करेंगे तो फोटो सेव हो जाएगा। थोड़ा देर वेट कर लेंगे। सो फ्रेंड्स आप फाइनली देख सकते हो कि ये इमेज किस प्रकार का नजर आ रहा है। दोबारा से आपको गैलरी में जाके दिखला देता हूँ। फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि फोटो कितना अच्छा नजर आ रहा है, कितना अट्रैक्टिव लुक नजर आ रहा है। चारों बगल से बिल्कुल डार्क मैंने कर दिया है और काफी you know कैची नजर आ रहा है इमेज। इमेज को अगर इस इमेज को आप पोस्ट करेंगे इस तरह से इमेज एडिट करके तो फेसबुक पे लाइक मिलना तो लाजमी है, कमेंट भी बहुत अच्छे अच्छे मिलेंगे आपको। सो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं, कमेंट करके हमारा हौसला बढ़ाएं। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ अपना राय दे, अपना फीडबैक दे, अपना कमेंट दे कमेंट बॉक्स में।
फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बगल की बेल आइकन को भी हिट कर लें हमारे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड्स, मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल होना चाहिए, उसको ध्यान में रखते हुए मैं वीडियो बनाता हूँ। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाएं। मैं प्रिंस शर्मा फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।